तो आज वीडियो में सीखेंगे नोटिफिकेशंस के बारे में या नोटेशंस के बारे में। अगर आप Structural Drawing या फिर आर्किटेक्ट ड्राइंग साइड पे स्टडी कर रहे हैं तो अगर आपसे कहा जाए कि ये ड्राइंग आपको ड्राइंग दे दी जाए साइड पे, उसके बाद आपसे साइड पे काम कराया जाए तो आप कैसे काम करेंगे। अगर आप सुपरवाइजर एक इंजीनियर है तो ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप घर बना रहे हो तो ये भी वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपके पास ड्राइंग है तो उससे ईजिली स्टडी करके आप घर का काम या फिर साइड पे कंस्ट्रक्शन काम करा सकते हैं। तो इस वीडियो हम सीखेंगे नोटिफिकेशन के बारे में कि जो ड्राइंग के अंदर जो मेंशन होता है वो कहाँ कहाँ पे क्या क्या लिखा रहता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आप जो drawings है उसके ऊपर कुछ नोटिफिकेशंस है या फिर नोटेशंस हैं, तो वो क्या मेंशन करता है आपकी ड्राइंग के ऊपर। अगर आपकी ड्राइंग के अंदर हंड्रेड टी एच के लिखा रहता है तो इसका मीन्स क्या है, ठीक है, हंड्रेड टी एच तो indicates the thickness of solid slab wall in M M, या फिर जो थिक लिखा रहेगा ये आपके मेंशन कर दिया जाएगा। जैसे कि आपका जो स्लैब दिया जाता है, जैसे रेनफोर्समेंट स्लैब दे दिया जाएगा, वहाँ पे सिंपल लिख दिया जाएगा। जैसे कि आपका ये स्लैब है, स्लैब बीम डिटेल, ठीक है, ड्राइंग आएगी जैसे कि ये, तो ये ड्राइंग आएगी तो वहाँ पे सिंपल ये मेंशन कर दिया जाएगा, ठीक है, एस वन। तो इसके अंदर ही ये बॉक्स बना के लिख दिया जाएगा कि वन फिफ्टी टी एच, ठीक है, वन फिफ्टी टी एच ठीक लिख दिया जाएगा। ये आपकी जो बीम रहेगी ये साइड पर बीम मेंशन कर दिया जाएगा, तो यहाँ पे ये मेंशन कर दिया जाता है एस वन, तो it's mean आपका स्लैब वन है और यहाँ पे लिख दिया जाता है हंड्रेड थिक या फिर वन फिफ्टी थिक। अगर आपके पास आरसीसी वाल है, अगर आपके पास ड्राइंग है आरसीसी वाल की, तो उसके अंदर सिंपल मेंशन कर दिया जाएगा, यहाँ पे नीचे ही मेंशन कर दिया जाएगा, ऊपर इसको एरो करके मेंशन कर दिया जाएगा कि one twenty M M T H, ठीक है, तो वन ट्वेंटी एम एम थिक आपको यहाँ पे मेंशन कर दिया जाएगा। तो सिंपल ये क्या कर रहा है, हंड्रेड थिक, तो हंड्रेड मीन्स हंड्रेड एम एम और indicates the thickness of solid wall in M M में। ये क्या कर रहा है, एम एम में कर रहा है शो, ठीक है, जहाँ पे भी ये लिखा रहेगा तो वो उसको शो करेगा ये थिकनेस के अंदर। उसके बाद सेकंड पॉइंट है, अगर आपके पास इंडिकेट करता है इस तरह से एरो बन के ट्रिएंगल एंड एरो, तो इंडिकेट्स कि ये क्या इंडिकेट करता है, that is section has been drawn along the horizontal line looking towards the arrow head. जो भी ये हॉरिजॉन्टल लाइन है और ये एरो शो कर रहा है, तो ये शो कर रहा है कि जो आपका सेक्शन है, जो आपका हॉरिजॉन्टल जो लाइन है लुकिंग टुवर्ड्स सेक्शन आपका, जैसे कि आपकी कोई ड्राइंग है तो उस ड्राइंग के अंदर जैसे कि आपकी ये प्लान है, ठीक है, आपका प्लान दे दिया जाता है, तो यहाँ पे आपके ड्राइंग के अंदर मेंशन कर देगा इस तरह से, ठीक है, ये इस तरह से सेक्शन कर दिया जाएगा। तो इसका जो सेक्शन है वो इतना जो हाल्फ है इधर से क्या दिखेगा आपको, अगर आप इधर से देखते हो उसका सेक्शन काट के तो इधर से क्या दिखेगा। अगर आपने डिप्लोमा या फिर बीटेक किया हुआ तो आपने इंजीनियरिंग ड्राइंग के अंदर मैं पढ़ा होगा Top view, horizontal view, side view, ठीक है, बॉटम व्यू, तो वो आपके आइसोमेट्रिक व्यू में आपने पढ़ा होगा। तो यहाँ पे मेंशन कर दिया जाता है सेक्शंस, ठीक है। तो मैं सभी जो इंडिकेट्स हैं उसकी जो इमेजेस है मैं साइड में आपको शो कर दूंगा, अपने साइड में दिख रहा होगा कि ये कहाँ पे मेंशन कर रहा है इस तरह से, ठीक है। थर्ड नंबर पे आता है जो, जो बॉक्स बना रहेगा, बॉक्स के अंदर ये क्रॉस मेंशन कर दिया जाता है। तो ये क्या इंडिकेट करता है आपके ड्राइंग के अंदर, क्या इंडिकेट करता है? तो जो इंडिकेट करता है non opening in the structural element. आपने जो Structural Drawing पढ़ी होगी तो वहाँ पे क्या इंडिकेट करता है, तो ये आपका कटआउट, जैसे कि आपका ये क्या कर देता है, कटआउट मेंशन कर दिया जाता है कि यहाँ पे ये एरिया है, ये ओपन एरिया है या फिर ये खाली रहेगा आपकी स्लैब के अंदर, ठीक है। ये स्लैब कहाँ पे इंडिकेट, जैसे कि आपका शाफ्ट, सर्विस शाफ्ट रहता है, जैसे कि आपका house बना रहे हैं, अगर आप, आप अपना घर बना रहे हैं तो घर के अंदर जो बैक एरिया में इंडिकेट करता है वो ओपन एरिया, ठीक है, वहाँ पे भी क्या ये कटआउट मेंशन कर जाए। जैसे घर के अंदर आपने देखा होगा कि रियर साइड में जाल, लोहे का जो जाल होता है वो लगा दिया जाता है मोस्टली सेक्टरों के अंदर, ठीक है, तो वहाँ पे भी इस तरह से मेंशन किया जाता है। तो सर्विस शाफ्ट में मेंशन किया जाता है, ओपन एरिया में मेंशन किया जाता है, जहाँ पे आपको इस एरिया में स्लैब आपको नहीं देना है और इस एरिया में आपको खाली छोड़ना है, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट आपका करता है indicate load bearing brick wall. तो ये सेक्शन क्या करता है, लोड बियरिंग ब्रिक वाल। जैसे कि आपने, अ, कोई आप प्लान ले रहे हो, स्ट्रक्चर प्लान या फिर आर्किटेक्ट प्लान ले रहे हो, तो उसके अंदर अगर इस तरह की जो डबल डबल एरो लाइन लगी हुई है तो वो क्या करता है, ब्रिक वर्क का इंडिकेट करता है। ये क्या है, ब्रिक वर्क का ही इंडिकेट करेगा। तो लोड बियरिंग ये क्या करे, ब्रिक वर्क, कि यहाँ पे आपका नौ इंची वाल है या फिर चार इंची वाल है, तो वहाँ पे ये मेंशन डबल लाइन का मेंशन करेगा ब्रिक वर्क से। तो अगर आपने डिप्लोमा या बीटेक किया हो तो आपने काफ़ी इंडिकेट्स पढ़े होंगे इंजीनियरिंग ड्राइंग के अंदर। तो जैसे कि आपका ये इंडिकेट्स करता है, जैसे कि अपने इस तरह से इंडिकेट करेगा, तो ये इंडिकेट करेगा गिलास के ऊपर। जैसे कि आपका यहाँ पे क्या है, विंडो, अगर आपका कहीं पे विंडो लगा रहती है तो अगर ये मेंशन करता है तो it's mean आपके विंडो के अंदर गिलास लगा हुआ है। अगर ये मेंशन नहीं करता, अगर प्लेन करता है तो वहाँ पे वुड करता है। वुड का किस तरह से मेंशन करेगा, तो वुड के लिए हमेशा मेंशन करेगा इस तरह से आपको शो कर देगा, ठीक है, इस तरह से आपको शो कर देगा कहीं कहीं पे। इस तरह से अगर बना रहेगा तो वहाँ पे ये वुड का मेंशन करेगा। तो किसी किसी ड्राइंग में आपने देखा होगा तो जो ये इंडिकेट्स करेगा इस तरह से, ओनली ये करता है तो ये आपका अर्थ फिलिंग पे सेंड करेगा, अर्थ फिलिंग या फिर आपकी सैंड फिलिंग। सेकंड इंडिकेट्स आपका इस तरह से करेगा, इसमें ओनली ये डॉट डॉट से बना देगा इस तरह से, ठीक है, तो इस तरह से डॉट डॉट कर देगा, उसके बाद ये डॉट डॉट बारीक बारीक, तो ये इंडिकेट्स करेगा आपका कंक्रीट का।
ठीक है, तो इस तरह से इंडिकेट करेगा। उसके बाद पांचवा पॉइंट आ जाता है, अगर इस तरह से मेंशन कर दिया जाता है, जैसे कि ए मेंशन करता है तो रेफर डिटेल एट ए, कि आपका जो ये डिटेल है, जैसे आपका कोई कॉलम है तो कॉलम के अंदर इस तरह से इंडिकेट करके वो दूसरी जगह पे बड़ा सर्कल में आपको शो कर देगा कि ये आपका क्या है, इस तरह से क्या पोजीशन रहेगी, कि यहाँ पे आपको क्या मेंशन करना है। उसके बाद आपका है, अगर आपके पास सर्कल में एस टू लिख दिया जाता है तो ये क्या इंडिकेट करता है, स्लैब आइडेंटिफिकेशन नंबर, कि आपका ये इंडिकेट कर, जैसे कि आपका कोई हाउस प्लान है, Structural drawing आपके पास मेंशन आ जाती है तो उसके अंदर आपने देखा होगा कि ये बीम, ठीक है, यहाँ पे बीम शो कर देगा, उसके बाद यहाँ पे बीम शो कर देगा, उसके बाद यहाँ पे लिख देगा एस वन, ठीक है, ये सर्कल कर देगा, वहाँ पे लिख देगा एस टू, ये सर्कल कर देगा। अगर आप ये प्रॉपरली से सीखना चाहते हैं तो मैंने काफ़ी वीडियोज़ इसके ऊपर बना चुका हूँ, how to study study slab reinforcement drawing, तो वहाँ पे भी आप ये देख सकते हैं, वहाँ पे भी इसी के अंदर इसी तरह शो किया जाता है कि एस वन एस टू जो भी आपकी ऑथोराइज ड्राइंग आती है या फिर आपकी प्राइवेट ड्राइंग्स आती है तो वहाँ पे इस तरह से मेंशन कर दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पे लिख रहेगा एट, ये क्या करता है पाई, और ये at the rate of one fifty. तो इसका मतलब क्या रहता है, अगर आपकी Structural drawing के अंदर इस तरह से मेंशन किया जाता है तो it's mean क्या है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आपकी कोई बीम है तो यहाँ पे क्या करता है, जैसे कि यहाँ पे कर देता है इंडिकेट ट्वेल्व, फिर pi at the rate of, फिर यहाँ पे मेंशन कर दिया जाएगा। उसके बाद जैसे कि वन फिफ्टी है तो ये क्या है वन फिफ्टी। उसके बाद आपने देखा होगा ये भी लिख दिया जाता है, जैसे कि सेंटर टू सेंटर, अगर ये भी लिखता है तो ये भी लिख सकता है, या फिर आपको सिंपल ये दे देगा, ठीक है, ओनली ये दे देगा, ठीक है। तो it's mean क्या है, जैसे कि यहाँ पे लिखता है बारह, बारह क्या है आपका डाया ओ बार, यहाँ पे क्या आपका डाया, ये इंडिकेट करता है, आ, ये क्या है बारह क्या है एम एम, ये आपका एम एम में रहता है। और पाई का मतलब होता है आपका डाया, कि जैसे कि कोई भी सर्कल होगा तो उसको आप कि, किसे डिनोट करोगे पाई से, कि पाई का क्या होता है कि ये डाया होता है, ये अंदर अंदर का डाया, ठीक है। उसके बाद at the rate of, at the rate of मतलब क्या होगा वन फिफ्टी, वन फिफ्टी का मतलब क्या है एक सौ पचास की दूरी पे आपको करना है, एक सौ पचास एम एम की, एक सौ पचास लेगा, एक सौ जो भी लेगा, यहाँ पे आपको इंडिकेट कर देगा एम एम, तो इसकी इतनी दूरी पे लेना है। जैसे कि आपका ये बीम है, ठीक है, ये आपका बीम है, तो ये जो सरिया रहेगा ये सरिया रहेगा, तो it's mean ये दोनों क्या आपके बारह एम एम के हैं, ठीक है। और इसकी जो दूरी रहेगी वो कम से कम, जैसे कि यहाँ पे भी कोई बीम आ जाता है, यहाँ पे भी कोई सरिया आ जाता है, तो इसकी जो दूरी रहेगी कम से कम सेंटर टू सेंटर, अगर सी सी दे देता है, सी सी दे देता है तो वो आपका सेंटर टू सेंटर रहता है, ठीक है। अगर सी सी देता है सेंटर टू सेंटर, अगर नहीं देता है जस्ट ओनली ये आपका ठीक है, तो यहाँ पे हम जान लेते हैं। तो ये क्या कर रहा है, 150 centre to centre distance of two bar या फिर स्ट्रप्स टू लेग्ड, ये आपका टू लेग्ड स्ट्रप में देगा। ठीक है, जो भी टू लेग्ड या four legged, three legged, four legged, जितने भी लेग्ड स्ट्रप होगा तो वहाँ पे ये मेंशन कर देगा 150। ठीक है, तो 150 का भी उसके अंदर ड्राइंग के अंदर ये मेंशन कर देता है। इसके साथ साथ आपको शायद ये भी मेंशन कर दे C to C, centre to centre. ठीक है, तो यहाँ पे भी अगर ये भी नहीं करता तो ओनली ये कर देता है, तो it's mean आपका सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस रहने वाला है। उसके बाद यहाँ पे at the rate of, at the rate of, तो एट द रेट ऑफ क्या 150 रहेगा सेंटर टू सेंटर। उसके बाद दे देता है यहाँ पे पाई, तो टोर रेनफोर्समेंट, ये आपका आर एफ क्या रहेगा, रेनफोर्समेंट। ठीक है, आर एफ दे देगा टोर का रेनफोर्समेंट। इसके अंदर रिब्स बन जाती है, transverse ribs, ribs and longitudinal ribs. Eight क्या रहने वाला है, एट रहता है डाया ऑफ बार, कि आपका जो एट है वो आपका मेंशन कर दिया जाएगा डाया ऑफ बार, आपको एम एम में कर दिया जाता है या फिर सूत्र में। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट अगर आपके ड्राइंग के अंदर मेंशन कर रहा है टू सिक्सटीन पाई, इसका मतलब क्या है, दो नंबर्स ऑफ बार, सिक्सटीन क्या है dia of bar in M M में और पाई डाया। ठीक है, तो यहाँ पे टोर रेनफोर्समेंट आर एफ के दे देगा रेनफोर्समेंट। उसके बाद ये दे रहा है सोलह, सोलह को क्या कह रहा है डाया ऑफ बार, आपको एम एम में देगा। ठीक है, और दो क्या इंडिकेट कर रहा है नंबर्स ऑफ बार, कि आपके ड्राइंग, आपकी अगर अपनी बीम है, जैसे आपकी ड्राइंग के अंदर कोई बीम आ रही है तो बीम के अंदर अपने ये रेनफोर्समेंट है, इसको एरो करके सिंपल सा दे देगा टू पाई या फिर पाई इस तरह से। ठीक है, काफ़ी हैज़ दे देते हैं, तो हैज़ का भी आपका टोर बार रहता है, पाई का भी पाया रहता है, पाई का मेंस रहता है डायो बार, यहाँ पे ऊपर टॉप लगा देता है तो टॉप डायो बार। ठीक है, तो यहाँ से कि यहाँ पे बारह कि दो बार आपके बारह के रहने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपको दो बार बारह के प्रोवाइड करने हैं। और सेक्शन के अंदर आपको अगर दिखा दिया जाता है तो सेक्शन के अंदर भी इस तरह से आपको बार प्रोवाइड किया जाएगा कि जस्ट ओनली इस तरह से मेंशन कर दिया जाएगा। और जैसे कि यहाँ पे मेंशन कर दिया जैसे ओनली फोर बाई सोलह कि आपके ये जो चार बार है, एक दो तीन चार, ये चार बार है सोलह एम एम के। ठीक है, चार बार आपके सोलह एम के रहने वाले हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्या इंडिकेट करता है, अगर आपकी ड्राइंग के अंदर टू एल, तो ये क्या मैं इंडिकेट करता है, टू लेग्ड स्टिरप। अगर आपके drawings के अंदर या फिर टेबल के अंदर इंडिकेट करता है फोर एल, तो it's mean आपका फोर लेग्ड स्टिरप है। सिक्स एल का मीन होगा सिक्स लेग्ड स्टिरप। तो पिछले पिछली वीडियो में आप देख सकते हैं कि वो मैंने वहाँ पे मेंशन कर दिया है टू लेग क्या होता है, फोर लेग क्या होता है, सिक्स लेग क्या होता है। नेक्स्ट हमारे पास आता है सी वन जीरो वन। तो ये इसका मतलब क्या है, अगर आपकी Structure Drawing के अंदर ये मेंशन करता है तो इसका मतलब क्या है, ये इंडिकेट करता है कॉलम नम टाइप का कि आपका अगर आपने घर बनवा रहे हैं या फिर आप सुपरवाइजर आपने देखा हो काफ़ी जो drawings आती है ग्रिड प्लान के अंदर आता है। क्या पता है कॉलम का जो लेआउट प्लान आता है वो ग्रिड में आता है। तो ग्रिड क्या रहेगी, हॉरिजॉन्टल, ठीक है, एंड वर्टिकल, वर्टिकल आएगी। उसके बाद आपका कॉलम इंडिकेट यहाँ पे मेंशन कर दिया जाएगा, यहाँ पे कॉलम मेंशन कर दिया जाएगा, उसके बाद इधर कॉलम मेंशन कर दिया, तो जगह जगह ये कॉलम मेंशन कर दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पे सेंटर, इसका डिस्टेंस, ग्रिड का डिस्टेंस, तो ये आपका ए बी सी इस तरह से मेंशन रहेगा, यहाँ पे वन टू थ्री इस तरह से मेंशन रहेगा, ठीक है। तो इनका डिस्टेंस मेंशन रहता है। तो यहाँ पे मेंशन कर दिया जाता है जैसे कि सी वन, इसका सी टू, इसका सी थ्री या फिर ये सी वन, इस तरह से मेंशन किया जाता है। तो it's mean यहाँ पे ये मेंशन कर रहा है कॉलम नंबर, तो यहाँ पे वो कॉलम नंबर मेंशन कर रहा है। उसके बाद नेक्स्ट ड्राइंग के अंदर वो कॉलम का रेनफोर्समेंट देगा टेबल, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या है, मैं इसके स्टडी काफ़ी बना चुका हूँ, उसमें देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे सिंपल सी वो टेबल दे देगा इस तरह से, और उसके बाद जैसे कि यहाँ पे भी बार प्रोवाइड है तो ये आपको मेंशन कर देगा इस तरह से रिंग, ठीक है। आपको ये रिंग इस तरह से प्रोवाइड करना है, जैसे इसका ऊपर ही करना है पर लेकिन इस तरह से ये ऊपर इसको चढ़ा देगा कि आपका ये डबल रिंग प्रोवाइड होने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दे देगा जैसे कि आपको four pi sixteen and four pi, जैसे कि हैज़ बारह, इस मीन आपके चार सलिया सोलह के रहने वाले हैं और चार नंबर ऑफ बार बारह में के रहने वाले हैं। तो चार सोलह क्या रहते हैं, कॉलम के अंदर हमेशा आउटर में रहते हैं, एक दो तीन चार। तो ये चार कॉलम आपके सोलह के रहने वाले हैं एंड ये, ये जो अंदर के बार हैं ये आपके चार बार आपके बारह के रहने वाले हैं। इस तरह से मेंशन कर दिया जाता है drawings के अंदर, ठीक है। तो जो भी इंडिकेट्स रहेगा, तो सी का क्लियर हो गया आपको, drawings के अंदर ये क्लियर हो गया। उसके बाद नेक्स्ट क्या पॉइंट रहता है, अगर आपने ड्राइंग के अंदर देखा होगा कि प्लान, तो in plan at a particular level represents the termination of vertical RCC member below that level. अगर आपकी ड्राइंग के अंदर इस तरह से साइन शो किया जाता है कि इस तरह का कॉलम, तो ये क्या करता है, आपकी जो स्लैब है स्लैब के अंदर ही ये सर्कल बना दिया जाएगा। ग्रिड प्लान के अंदर आपने स्लैब की Structural Drawing देखी होगी, मैं आपको मेंशन कर देता हूँ drawings के अंदर। तो स्लैब तो यहाँ पे ऊपर टॉप पे सिंपल ये कर देगा कि आपका जो कॉलम है इसके नीचे स्लैब के नीचे, तो vertical RCC column member terminate, ठीक है। तो आपके स्लैब के नीचे यहाँ पे एक कॉलम है, ठीक है। उसके बाद अगर आपके ऊपर जस्ट ओनली ये फील्ड होता है सॉलिड, ये सर्कुल, ये आपका होलो रेक्टेंगुलर और ये आपका सॉलिड रेक्टेंगुलर। तो यहाँ पे जो प्लान के अंदर in plan at a particular level represents the staging और वर्टिकल आरसीसी मेंबर, जो क्या रहेगा स्टार्टिंग है ऑफ वर्टिकल आरसीसी कॉलम। आपका जो स्लैब रहेगी, स्लैब के ऊपर जो कॉलम रहेगा जस्ट ओनली ये मेंशन कर जाए कि अलग से आपको यहाँ पे कोई कॉलम प्रोवाइड करना है।
ठीक है, जैसे आपके नीचे कोई बीम है, अगर, अगर बीम के ऊपर ये कॉलम मेंशन कर दिया जाता है कि यहाँ पे अलग से आपको कॉलम उठाना है बीम के ऊपर, अगर नीचे कोई कॉलम नहीं है, अगर नीचे कोई कॉलम नहीं है तो वहाँ पे आपको ऊपर शो कर दिया, यहाँ पे आपको कॉलम उठाना है बीम के ऊपर ही, ठीक है, अलग से एक्स्ट्रा कॉलम दे दिया जाता है कहीं पे भी, कहीं मोस्टली कम होता है। तो वर्टिकल आरसीसी मेंबर स्टार्टिंग, आपका ये कॉलम स्टार्ट करना है यहाँ से, ठीक है, ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पे भी आपको ये कॉलम स्टार्ट करना है। उसके बाद इसको ये दिया जाता है, जैसे कि आपको प्लान कर रहा है, प्लान के अंदर ये शो कर रहा है लाइन्स, काफ़ी लाइन्स है, ब्रिक वर्क की लाइन अलग रहती है, उसमें गैप छोड़ दिया जाता है बीच बीच में गैप, बट लेकिन ये सभी पैरेलल लाइन है और इसमें कोई भी डिस्टेंस बराबर, सभी डिस्टेंस बराबर है। तो in plan represents a vertical RCC member passing through at a that level, कि ये क्या शो कर रहा है कि represents the vertical RCC member passing through at that level, कि आपका वर्टिकल आरसीसी कॉलम है, मेंबर पासिंग थ्रू कर रहा है, कि आपकी जब स्लैब है, स्लैब के ऊपर ही वर्टिकल आरसीसी मेंबर आपको प्रेजेंट कर रहा है, और कहीं पे आपकी स्लैब के अंदर जो इस तरह का रिप्रेजेंट करता है वो संकन प्रेजेंट करता है। जैसे आपने काफ़ी Structural Drawing के अंदर देखा होगा कि आपकी ये स्लैब है, ठीक है, तो यहाँ पर जैसे कि एस वन है, ये एस टू है, तो यहाँ पे सिंपल वो लाइन काफ़ी लाइन शो कर देगा। तो काफ़ी लाइन शो करने के बाद इस तरह से काफ़ी लाइन शो कर देगा, तो it's mean आपका ये संकन है, ठीक है। तो संकन का मतलब क्या रहेगा कि ये आपकी जो स्लैब है वो इस स्लैब से कम से कम भी 300 या फिर तीन सौ एम एम डाउन रखेगा, या फिर आपको 200 सौ एम एम डाउन रखना है। तो वहाँ पे इस स्लैब के अंदर मेंशन कर देगा या फिर आपको अलग से drawings के अंदर मेंशन कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये लाइन क्लियर हो गया आपको, ये लाइन क्लियर हो गया कि जो कहाँ जहाँ भी ये आपको ये लाइन दिखेगी तो रिप्रेजेंट करना है कि vertical RCC member, horizontal and vertical RCC member passing through at a level, कि एक लेवल पे पासिंग थ्रू कर रहा है, ठीक है। तो thanks for watching this video, मिलते हैं इसमें, इस drawings के अंदर और भी काफ़ी नोट्स हैं जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाले हैं। ये सीरीज मैं आपको कंटिन्यू रखूँगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप सीख सकते हो। यहाँ पे दूसरे नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे जो रेनफोर्समेंट डिटेल है, जो कॉलम और बीम का जंक्शन है इन प्लान के अंदर हमें किस तरह से प्लान करना है। उसके अंदर हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे typical detail of expansion joint के अंदर किस तरह प्रोवाइड करना है। अ, उसके बाद जो कॉलम का साइज है वो अगर थ्री साइड से घटता है कैसे दिखेगा, फोर साइड से वो कैसे घटना है। तो वीडियो को कंटिन्यू रखेंगे हम, ठीक है। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।